लखनव से बड़ी खबर का रुक करेंगे अटल जी की विशाल मूर्ती लोग भवन प्रागर में इस्थापत की गई है 25 दिसंबर को होने वाले भवे कारिकर में मूर्ती का अनावरन होगा दरसल 14 दिसंबर को पियम कानपूर आ रहे हैं माना जा रहा है कि पियम मोदी मूर्त का अनावरन कर सकते हैं तो पियम मोदी इस मूर्ती का अनावरन कर सकते हैं तो लोग भवन में इस्थापित की गई अटल जी की मूर्ती जिसका अनावरन पियम मोदी कर सकते हैं 25 दिसंबर को भवे का रेकरम का आयोजन है और पियम मोदी यहां पहुँचकर मूर्ती का अना कर सकते हैं तो लोग भवन में किस तरह से इस मूर्ती को स्थापित किया गया अटलजी की व्याद में यह आपको हम तस्विदे भी दिखा रहे हैं तो 25 दिसंबर को भवे कारेक्रम का आयोजन है और मारा जा रहा है कि मूर्ती का अनावरन इस दौरान प्यमोधी कर सकते हैं तो लगणों के लोग भवन में अटलजी की मूर्ती स्थापित की गई है जिसका अनावरन प्यमोधी कर सकते हैं 25 दिसंबर को इस भवे कारेक्रम का आयोजन जो है वो किया जाएगा तो अटलजी की ग्याद में इस मूर्ती को लगणों के लोग भवन में लगाया जाएगा और माना जा रहा है कि प्यमोधी मूर्ती का अनावरन कर सकते हैं तो 14 दिसंबर को प्यम कानपूर आ रहे हैं और उसी रहा से 25 दिसंबर को इस कारेक्रम का आयोजन होगा और माना जा रहा है कि इस दौरान प्यमोधी इस मूर्ती का अनावरन करेंगी बवे कारेक्रम में मूर्ती का नावरन होगा तो 25 दिसम्बर को ये बवे कारेक्रम होने जारा है जिसको लेकर तैयारिया जो है वो लगातार जारी है तो लकनों के लोक भवन में पूर्प्रदान मंतुरी अटल भ्यारी वाजपई की विशाल मूर्ती इस्थापित की गई है तो 25 दिसंबर को होने बाले भवे कारिक्रम में मूर्ती का अनावरन होगा और 14 दिसंबर को पियम कानपूर आ रहे हैं और ये माना जा रहा है उस लिहाज से कि पियम मूर्ती का अनावरन जो है वो कर सकते हैं